Namaskar Doston, आज की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। फटाफट नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पर। किसानों को रोकने के लिए सरकार ने रास्ते में बड़े-बड़े कीले गाड़ दिए हैं, बैरिकेडिंग लगा दी है और सीमेंट के बॉर्डर तक बनवा डाले हैं। किसानों के समर्थन में मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी सरकार को घेरा, कहा बीजेपी सरकार ने किसानों के हाथ में कुछ नहीं दिया। बिहार में फ्लोर टेस्ट में नीतीश ने चंद मतों से जीत हासिल की, पर तेजस्वी ने अपने भाषण से हर किसी को मौन कर दिया। मंत्री पद के लालच में बिहार, यूपी के बाद महाराष्ट्र में भी होने जा रहा है खेला। जयंत चौधरी के पाला बदलने पर सत्यपाल मलिक ने जयंत को दी चेतावनी। उन्होंने जयंत से कहा कि खत्म हो जाओगे अगर भागोगे तो। डिप्टी सीएम पद को खत्म करने की याचिका पर supreme court में सुनवाई। चंद्रचूड़ ने कहा कि ये कोई संवैधानिक पद तो नहीं, पर इससे कोई नुकसान भी नहीं। चलिए अब बड़ी खबरों को विस्तार से समझ लेते हैं। दोस्तों, बीजेपी सरकार देश के अन्नदाताओं से इतनी डर गई है कि अब वो उन्हें रोकने के लिए सड़कों पर बड़े-बड़े कीले गाड़ रही है। उन्हें रोकने के लिए गिट्टी और सीमेंट को मिक्स कर दीवार खड़ी कर दी जा रही है, लेकिन फिर भी सरकार किसानों को दिल्ली आने से रोक नहीं पा रही। किसानों के दो बड़े संगठनों संयुक्त किसान मोर्चा और किसान मजदूर मोर्चा ने अपनी मांगों को लेकर 13 फरवरी को दिल्ली कूच का नारा दिया है। वहीं संयुक्त किसान मोर्चा ने 16 फरवरी को एक दिन का ग्रामीण भारत बंद करने का आह्वान किया है, जिसके लिए पंजाब और हरियाणा में घर घर जाकर राशन इकट्ठा किया जा रहा है। ट्रैक्टर ट्रॉलियां तैयार की जा रही हैं। ऐसा लग रहा है कि अगर सरकार और किसानों के बीच में 12 फरवरी को होने वाली बातचीत नाकाम रही तो 13 फरवरी को बड़ी तादाद में दिल्ली की ओर कूच कर सकते हैं किसान, जिसके मद्देनजर एहतियातन दिल्ली की किलाबंदी की जा रही है। दिल्ली पुलिस द्वारा किसान यूनियनों के दिल्ली चलो मार्च से पहले हरियाणा और उत्तर प्रदेश से लगे दिल्ली के बॉर्डरों पर कंक्रीट के बैरिकेडिंग, सड़क पर बिछाए जाने वाले नुकीली बैरिकेडिंग और कांटे लगाकर लगातार सीमाओं को किले में तब्दील किया जा रहा है। इसके अलावा राजधानी में धारा 144 भी लागू कर दी गई है और हजारों पुलिसकर्मियों को तैनात कर दिया गया है। दिल्ली कूच करने के पीछे किसान बीजेपी सरकार की फसलों के लिए एमएसपी की गारंटी, किसानों के कर्ज माफी, पेंशन जैसे कई मुद्दों को लेकर पहुंचे हैं। 13 जनवरी को किसान दिल्ली की सीमा पर पहुंचने वाले हैं और उनके समर्थन में पंजाब पहुंचे कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने किसानों को बधाई दी है। कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने किसानों को संबोधित करते हुए कहा है कि केंद्र सरकार के लाए 3 कृषि कानूनों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, जिसे बाद में केंद्र सरकार को वापस लेना पड़ा। एक तय तरीके से किसानों को खत्म करने की साजिश रची जा रही है, लेकिन आप लोगों के आंदोलन से किसानी को बचा लिया है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि देश में आजादी के बाद पहली बार हर किसान पर पच्चीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर के हिसाब से टैक्स लगाया गया। उन्होंने कहा कि पीएम फसल बीमा योजना को निजी इंश्योरेंस कंपनी का मुनाफा योजना बनाया गया और 2016 से 2022 के बीच बीमा कंपनियों ने चालीस हजार करोड़ रुपए कमाए, पर बीजेपी सरकार ने किसानों के हाथों में कुछ नहीं दिया। बिहार में नीतीश के पलटने के बाद से ही खेला होने का दावा लंबे समय से चल रहा था और हर किसी को बारह तारीख का इंतजार था, क्योंकि उसी दिन पता चलना था कि आखिर बिहार में नीतीश की सरकार बनेगी या फिर तेजस्वी की। और अब परिणाम सामने है। जब नीतीश कुमार फ्लोर टेस्ट के लिए विधानसभा पहुंचे तो आरजेडी पार्टी के तीन विधायक नीलम देवी, चेतन आनंद और प्रहलाद यादव सत्ता पक्ष की तरफ जाकर बैठ गए, जिसके बाद ये तस्वीर साफ हो गई थी। जिसके बाद तेजस्वी यादव ने उनके पाला बदलने पर सवाल भी उठाए। तेजस्वी यादव ने कहा कि ये कानूनी रूप से गलत है, हमारे विधायकों को डरा धमका कर अपनी तरफ किया जा रहा है। हालांकि फ्लोर टेस्ट में नीतीश कुमार ने चंद वोटों से जीत जरूर हासिल कर ली, पर तेजस्वी यादव ने अपने भाषण से सभी का दिल जीत लिया।
कोई आए ना आए, जब समय आएगा तो तेजस्वी आएगा। आपने ये बोला कि मन नहीं लग रहा था, मन नहीं लगेगा तो हम लोग नाचने गाने के लिए थोड़ी। मोदी जी का गारंटी तो बहुत मजबूत वाला गारंटी है। ए मोदी जी के गारंटी वालों, क्या मोदी जी गारंटी लेंगे फिर से पलटेंगे कि नहीं पलटेंगे, जरा बता के दिखा दो। हमारे पिता लालू जी है और उनका खून मेरे अंदर, हम लालू जी का बेटा है, इन सब चीजों से घबराते और डरते नहीं हैं। और हम कहना चाहते हैं, जो आप झंडा लेकर के चले थे कि मोदी जी को देश में रोकना है, आपका भतीजा झंडा उठा करके मोदी जी को बिहार में रोकने का काम करेगा। ये कोई, ये कोई पहली बार नहीं है, ये कोई पहली बार नहीं है मुख्यमंत्री जी, जो आप लोगों के साथ हम लोग अपने बाप के पास से लाएगा, जेल से पैसा लाएगा, नौकरी बांटेगा। सत्तर दिनों के अंदर दो लाख से भी ज्यादा सरकारी नौकरी कैसे मिला? इच्छा शक्ति होनी चाहिए।
बिहार में चल रहे सियासी ड्रामे के बीच महाराष्ट्र से बड़ी खबर सामने आई है दोस्तों, जहां कांग्रेस के दिग्गज नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है। अशोक चव्हाण के ने स्पीकर राहुल नरवेकर से मुलाकात करके अपना इस्तीफा सौंप दिया है। इस्तीफे से पहले उन्होंने महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रभारी रमेश चेन्निथला से मुलाकात की थी और कुछ मुद्दे उनके सामने रखे थे। सूत्रों के मुताबिक अशोक चव्हाण महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले से नाराज थे। सूत्रों ने बताया है कि उन्हें पार्टी ने लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए कहा था, हालांकि उन्होंने इससे इनकार कर दिया था। उन्होंने ये भी कहा था कि कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया क्योंकि उनका कहना था कि बीजेपी बहुत मजबूत है। इतना ही नहीं, अशोक चव्हाण के नाना पटोले के विधानसभा अध्यक्ष पद छोड़ने से भी नाराज थे। उनका मानना था कि पटोले की वजह से महाराष्ट्र में सरकार गिर गई। सूत्रों, सूत्रों, सूत्रों ने यह भी बताया है कि अशोक चव्हाण के ने पैच सूत्रों ने यह भी बताया है कि अशोक चौहान ने पार्टी हाईकमान से कहा है कि नाना पटोले को अध्यक्ष पद से हटाकर उन्हें महाराष्ट्र कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाए। लोकसभा चुनाव को लेकर पूर्व से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक हर तरफ खेल ही हो रहा है और वो भी मंत्री पद के लालच में। हाल ही में आरएलडी के नेता जयंत चौधरी ने भी सपा और महागठबंधन को धोखा देकर भारतीय जनता पार्टी के साथ हाथ मिला लिया, जिसके बाद सत्यपाल मलिक ने उन्हें कड़ी चेतावनी भी दी है। जयंत चौधरी के पाला बदलने के बाद यूपी के बागपत से ताल्लुक रखने वाली शख्सियत सत्यपाल मलिक ने कहा है कि जयंत चौधरी के बीजेपी के साथ जाने पर आरएलडी को फायदा जरूर होगा। वो नौजवान हैं, उनके लिए अच्छी धारणा रखता हूं, लेकिन वो पार्टी नहीं चला सकते। उस तरह का मादा उनमें नहीं है। पार्टी चलाने के लिए एक संघर्षशील व्यक्ति की जरूरत है। आजकल सारे नेता सड़क से गायब हैं, हर कोई हिसाब किताब की राजनीति में लगा हुआ है। जयंत चौधरी भी वही कर रहे हैं, वो अब समझौते की राजनीति कर रहे हैं। उन्हें ये मुबारक, लेकिन मैं होता तो ऐसा नहीं करता। हालांकि आपको बता दें कि जयंत चौधरी अब भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम चुके हैं। supreme court में राज्यों में उप मुख्यमंत्रियों को हटाने को लेकर एक जनहित याचिका दाखिल की गई है। इस याचिका पर सुनवाई करते हुए supreme court के चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि उप मुख्यमंत्री राज्य सरकार में सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण मंत्री होता है और इस पद का संवैधानिक अर्थों में कोई वास्तविक संबंध नहीं है। इस मामले पर सुनवाई करते हुए सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि ये केवल एक लेबल है, भले ही आप किसी को डिप्टी सीएम कहें, लेकिन संवैधानिक दर्जा तो मंत्री का ही है। किसी व्यक्ति विशेष की उप मुख्यमंत्री पद से संबद्धता का संवैधानिक अर्थों में कोई वास्तविक संबंध नहीं है। वो उच्च वेतन नहीं लेते, वे मंत्री परिषद के किसी भी अन्य सदस्य की तरह हैं। वहीं चंद्रचूड़ के अलावा जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा ने कहा कि भारत के संविधान के तहत ऐसे नियुक्तियों के लिए कोई प्रावधान किए बिना राज्य सरकार में उप मुख्यमंत्रियों की नियुक्ति को चुनौती देने वाली याचिका में सार नहीं है और इसे खारिज किया जाना चाहिए। वकील मोहनलाल शर्मा द्वारा दायर पीआईएल में कहा गया है कि संविधान के अनुच्छेद 164 में केवल मुख्यमंत्री की नियुक्ति का प्रावधान है और उप मुख्यमंत्री की नियुक्ति का राज्यों के नागरिकों या जनता से कोई लेना देना नहीं है। वहीं आपको बता दें कि इस याचिका में कहा गया है कि उप मुख्यमंत्रियों की नियुक्ति से बड़े पैमाने पर जनता में भ्रम पैदा हो सकता है और राजनीतिक दलों द्वारा काल्पनिक विभाग बनाकर गलत और अवैध उदाहरण स्थापित किए जा सकते हैं, क्योंकि उप मुख्यमंत्री कोई भी स्वतंत्र निर्णय नहीं ले सकता है, केवल उन्हें मुख्यमंत्री के बराबर दिखाया जाता है।
दोस्तों, आज के लिए बड़ी खबरों में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए अलविदा।